के गाइस वेलकम बैक तो मैं चैनल वान सेकंड कैप्चर दमन ब्लॉक्स विद मी तमाल दाश और लास्ट वीडियो में यानिके लास्ट ब्लॉग में बताया थे कि मैं कुछ प्रिपरेशन ले रहा हूं आप लोगों से बात करूंगा कि मैं यूटूब के लिए मैंने जो इन्वेस्मेंट किया हुआ है यानि कि मैंने ब्लॉगिंग के लिए जो जो मैंने किया है अभी तक उसका मैं थोड़ा description और उसका क्या-कया equipment यां इन क्या-कया चीज मैंने खरीद है recently और पहले से तो ऑजिम हमें दिखाहूंगा सो दरील आ करते चले वीडियो को start करते है लेस सेस्ट आट सो एस यू कन सी मैंने यह पर सब एरेंज करके रखा हुआ है सो फर्स्टिंग मैंने जब खड़ी था था दो आजा सत्रह में वो था यह मेरा इसके साथ मैंने लिया था 1855 mm का लेंस यह बाला जो वाइड एंगल शूट के लिए यह रहा मेरा जूम लेंस दो वाइड लेफ फोटोग्रफी के लिए मैं इस्तेमाल करता हूं इसके बाद मैंने जो लिया था अप्रेट किया था और यह वाला जो लेंस अब देख रहा है 50 mm का 1.8 जी एपर्चर वाला लेंस जो मैं पोट्रेट फोटोग्रफी के लिए मैं इस्तेमाल करता हूं इसके ओपर भी मैं व्लॉक पहले बना चुका हूं उसका इने में शॉट देख लिजिए अब जो ड्स एलगा जब प्राइस था जो मैनों इस दायम पर लिया था प्राइस प्राइस फिप्टी थाऊसंट रूपीज विच ओल्ड़ एक्विपमेंट मतलब एक्सटाज इसके साथ जो एक्ट्रम एने लेंस लिया था मतलब कैमेरा यह दोनों लेंस एक साथ में था किट लेंस इसका प्राइस मैंने भी बता है और उसके साथ मैं एक स्टाइब लेंस लिया था वह लेंस का प्राइस पर था मुझे 9909 रूपीज तो यह तीनों को मिला के अल्मोस 60,000 का प्राइस पर गया था मेरा टोटल तो यह रहा मेरा फोट्राफी के लिए और इसमें अभी मैं फिल अल कभी कभी ब्लॉगिंग कर लेता हूं इस कैमेरा से लेकिन हाँ उस टाइम पर मुझे ब्लॉगिंग के उतना चस्का नहीं था आईडिया नहीं था तो अगर होता तो सायद मैं स्वानी का मिरॉर लेस्ट कै करता है उतना जल्दी होता नहीं थोड़ा डिस्टाब करता है उसके बाद जो मैंने बहुत बोला कि मैरा फर्स्ट मोटर व्लगिंग कैमेरा वह था क्यामेरा कि कि मैंने बहुत जर्स्टाब करता है उसके बाद एा कि मैंने बहterror करता है प्राइस पर रहा था विद मेमोरी कार बगार सब कुछ मिला कि 7,810 रूपीज पोकर श्रस का यह कैमेरा एक्शन कैमेरा उसके साथ मैं यह माइक उस्तमाल करता उसके अंदर एक माइक दिया हुआ था व्लॉगिंग के लिए जो आफी फिला इसके अंदर है काम में नहीं आता है क्योंकि उसके बाद मैंने जो अप्डेट किया वह था इतने साल तक मैं इससे काम चलाता था उसके नॉइस प्ले का व्लॉग एडिशन कैमेरा था जो मैंने एक बड़ा अप्डेट किया वह है यह यह जो गोप्रो ही रो एट यह मेरा बिग अप्डेट है यह वाला इसका बॉक्स उसके साथ कंवर्टर लिया था मैंने रोड का इसको मैं दिखा देता हूं यह रहा मेरा को यह रहा मेरा अक्षेन कैमेरा का केस यह रहा गोप्रो गोप्रो सबका सिनेमेटिक शोट मैं दिखा दूंगा जान्दे कर, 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 जा इसके वह मैंने ब्लॉग भी बना चुका हूं तो यह थोड़ा मैं ढखके रखा था यह कुछ जुगार करके रखा था फॉर सेफटी परपस एडिशनल सेफटी तो यह रहा मेरा मीडिया मॉड्ड इसका पैककेट रहा बाख मीड और इसका प्राइस दोनों मिला कर पादा मैं लिंक दे दूंगा मैंने कहां से लिया था उसके साथ मैंने एक इक्स्टा बैटरी भी लिया था और भी कुछ मांट बगड़ आये थे मांट जो है सारा मांट सब मेरे यहां पर है इसके अंदर इस पाउच के अंदर मैं कैडिका हाँ सबको खूल-खूल कर दिखा तो नहीं सकता लेगिन इसके अंदर पूरा जो भी मेरा नहीं जरी मांट मुझे चाहिए व्लागिंग की लिए सब कुछ इसके अंदर है यह भी एक एक्स्टा मांट है इसको भी मैं इसके अंदर रखता हूं तो यह रहा और यह रहा मेरा कि माइक मानों का एक माइक जो अप्राइस आप डाउन हाता है इसको मैंने खरीता था फाइब नाइट एन में शायद दिखा लिंक दे दूंगा मैं इसका भी यादनी फाइब ने आवे शिक्स नाइट जेन में इसको खरीता था इस एड़ाप्र के साथ मनें सॉरी मीडिया मो कॉम्पैक सा मुझे मुझे एक जो है कामेरा चाहिए था क्यूंकि हीरो सेवें में उलांजी केस उसके साथ माइक एडप्टर एक्स्ट्रा से लेना पड़ता था वह भी उलांजी केस का जो नीचे रखना पड़ता था या फिर जो भी है फिर से मतलब बलकी सा सेटप हो जा भी है फिर मिलता है तो और मीडिया मुड में एक्स्टर शॉटगन माइक भी मुझे मिल गिया रोट का जो इस तरीके साथ यह होता नहीं है उत्मा बेटर तो नहीं होता लेकिन फिर भी काम चलाू नॉर्मल माइक और रोट का रखन माइक उस से दोनों के बीच में एक काम स यह मेरा सबसे बड़ा यह वाला प्रोड़क्त और यह वाला प्रोड़क्त जो की है मेरा DJI Mavic Mini फ्लाइमोर कॉम्बो ड्रोन इसका सीनेमेटिक शौर आप देख लिजी अभी यह वाला प्रोड़क्त जो कर आपकान आपकान शौर आपकान शौर आपकान चानदर आपकान शौर आपकान सेफ़ादिक शौर आपकान शौर प्रोड़क्त जोकी है मेरा DJI Mavic li तो आप लोगों को कैसा लगा सो यह रा में ड्रोन यह रैसे कंट्रोलर इसका जोइस्टिक यहाँ पर है रखने का जगा यह तीन बैटरी यह चार्जिंग हाप इसके अंदर तीन बैटरी है इसको आप पावर वैंक के साथ ऐसे पावर में भी इस्तमाल कर सकते हो यह पर कुछ एक्स्टर फ्रोपेलर यह पर कुछ कनेक्टर खोलने का स्क्रू यह कुछ चीज है जो मैं आप रख देता हूँ क्योंकि पूरा सेटप लेकर गूमनी सकते हैं इसलिए मैने को एसपर आप अगर जानना चाहते हैं तो आप गूगल में देख सकते हैं यूटूब में बहुत सरा वीडियो है इसके उपर फिर भी मैं बता तो टूपन सेवन के तक आपको रेकॉड कर सकता है और इसका फ्लाइंग बहुत ज्यादा है तो ठीकता क्वालिटी मतलब बहुत अच्छा कर सकते हैं मैंने अप्लूट किया था मेरे हों प्रिमेस के उपर फिर से उसके बाद मैंने एक ब्लॉग डाला था रहमान खांउस के अपर आपड़ा चेकवाट कर सकते हैं और ये चीज़ जो आपार रखा था ये था यह वाला चीज रोट का ata c3 adapter converter जिसको बुलायाता था और इसके अंदर क्या है और फिसके अंदर है GoPro का एक charging हाब यह मेरा दो बैटरी एक गोप्रो के साथ आया था एक मैंने एक्सेण लिया था gym अगो प्रो का WILLIAM का battery फैटरी अग्राय्ज आपको बताया कि मेरा टोटल कौस्ट तो इक्स्टर बैटरी चार्जिंग हाँ सब मिला के 43,784 रूपिस परा था टोटल गोप्रो का होल सेट अप मतलब उसमें यह चार्जिंग हाब भी आया था तो मैं आलग अलग से नहीं बता है इसलिए टोटल में बता दिया कि 43,784 रूपिस का प्राइस परा था जो भी है और मेरा जो अभी सेगेंडरी के अक्षिन कैमरा बन चुका है पहले तो प्राइमरी था उसका भी दो बैटरी यह दो बैटरी इसको जरूरत नहीं पड़ता ल द्सरा कैमरा के लिए ट्राइपोट लास्ट टाइम जो लास्ट मतल्स तीन साथ जो ट्राइब इसका नाम था सिंपेट्स ट्रूपल टू वह बाला मोटल उसका ये बैग है लेकिन अभी रिसन जो मैं इसमाल करता हूं यह बला इसके साथ यह थो अच्छा हर्ट शेल्डर ह अच्छा से वालिटिए बैग मिला इस ये वाला ट्राइपोट का नाम है अमजन बेसिक सम्टिंग एमाजन बेसिक 50 mm का ट्राइपोड है कुछ इसका नाम है मैं इसका भी लिंक दे दूंगा जो भी है और यह सब चीज को मैं जिस चीज से चार्ज करता हूं वह बला इते है है किया यह रीच से देख सकते हैं चार्ड यह देन्द्ध का यह रक्त हैं हुं और शेक्स पॉइंट है और बैस शे पोइंट भाख से लिच था करた को चार्ज होगा है यह सब चार्ज हो लिचे हां तो एक एक मेंधे अग्स्वर्ण में हिंदनी था रखत है कि आप एक सेंशन बोड भी लेकर जा सकते हो लेकिन यह थोड़ा कॉम्पैक्ट है इसलिए मैं इसको लेकर या इसका प्राइस पड़ा था समतिंग छहीं सो रुपे एक्स्टरनल माइक जो मैंने लिया हुआ है यहाँ पर यह मैं के और मेरे पास माईक है जो की इसके अंदर प्राइस मुझे पढ़ा था 1079 का तुड़ा तीनों मैं का प्राइस पर राथा जो भी है और यह रहा मेरा कुछ स्टिकर यह रिफलेक्टिग स्टिकर मेरे चैनल का यहां पर स्टिकर रहे कुछ जगह पे मैं लगाऊंगा बाइक सर्विस्ग होने के बाद यह मेरा बाइक का मेरा बाइक जो इसका नाम है बगीरा जो मोगली का जो बगीरा था उसके इंस्पारों के मैंने लगाया था यह कुछ स्टिकर है कुई मॉली से राइनॉक्स से राइनॉक्स से सब रिफ्लेक्टिस्टी पर उसके बाद गोप्रो से यह सब स्टिकर में लगाऊंगा और बगीरा क्योंब पढ़ा क्यूंकि मोगली में कारेक्टर मुझे बहुत पसंद आया था तो इसलिए मैंने बगी रसका नाम रख दिया मेरा बाइक का नाम बगीरा अफिशियल नहीं में बगीरा तो इसमें एक नाम आएगा वो नाम शायद ये वाला है याप लखा हुआ तो यह रहा मेरा सेट अप एक मोबेल से मैं रेकॉट कर रहा हूं यह रहा मोन पॉट या फिर गोईला पॉट यह जो भी है अटाच करके मैं इसे ब्लॉगिंग करता हूं इसे मैं करता हूं तो यह जो मोन पॉट इसका प्राइस कुछ पढ़ा था मतलब यहाप तीन सेक्शन में डिवाइड हुआ है यह वाला पार्ट एक है बीच में देखिए 361 रोटेटर है यह वाला बीच का पार्ट यह उपर का एक दो तीन तीनों पार्ट में यह दिवाइड इसका प्राइस पर आथा 255 और उसके बाद यह वाला जो प्राट है यह मैटल का यह बहुत अच्छा है सब्ली बहुत अच्छा है इसका प्राइस प्राइस पर आथा 315 मतलब तीन से बंद्रा रुपए 298 255 टोटल कर लिजे टोटल मैं लिग दूंगा डेस्क्रिशन बॉ और रिस्टी से जाके सबको देने के बारे में सबका लिंक में दे दूंगा तो यह रहा मेरा व्लॉगिंग सेटप इसमें मेरा टोटल खर्चा आया था अल्मूंट दो लाग रुपीज एक प्राइस में टोटल करके मैं दे दूंगा हो गया था मेरा एक लग सेवेंटीव क्योंकि इसमें बहुत सरा चीज है जो मैंने इंक्लूट अभी तक किया नहीं क्योंकि मेमोरी कर तब दिखा नहीं सकते हर डिवाइस में लगा हुआ है तो अलग-अलग करके मेमोरी कर लेने के बाद अल्मूस प्राइस का वान लाकी हो गया है तो एरा चीज इससे में अभ लास्ट देर साल से मैंने ज्यादा कुछ खरीदा नहीं था सिर्फ 15,000 रुपिस मैंने इंवेस्मेंट किया था ये दोनों प्रोडक्ट इंक्लूट होने के बाद इसका प्राइस बहुत ज़्या बढ़ गया मतलब मेरा यूटूब में इंवेस्मेंट ज्यादा हो गया था क है कि ड्रोन का जो यह कॉंबो है इसका प्राइस पराथा मुझे 49,909 रुपीज न्याने की ओल्मोस 50,000 रुपीज ड्रोन का कॉंबो पैक का प्राइस पराथा मुझे ओ सॉर्डी एक चीज़ भूल गया था यह रहा मेरा सिल्पी स्टीक है काफी काम का चीज़ है और स्ट् अच्छा लगा मेरा बेसिक बजेट ब्लॉगिंग सेटप अभी तक बेसिक बजेट बलाई था लास्ट टू थिंग्स यह ड्रोन और यह हिरो एट गोप्रो का हिरो एड होने के बाद वीडियो क्वालिटी अच्छा होगा और बजेट भी भर गया क्या करू क्वालिटी के थोड़ा पैसा धिला करना पड़ता है इसके लिए मैंने बहुत दिनों से वेट कर रहा था पैसा बहुत सेट किया उसके बाद जाके मेरे हडन मनी से मैंने अपने खुद के सेविंग से यह मैंने पर्चिस किया बहुत अच्छा लग रहा है अभी तो होफफुली अप कियेगा और और बीजिए अँग ब्रचिशन को अन करकर रखिएगा ताके नेक्ट ब्लोग जब आने वाला रिसेंट्ली अपलोट कर दूंगा वो ती निन में तो आप लोग को पता चलेगा कि नेक्स ब्लॉग किसके ऊपर होने वाला है और आप रोग इंज़य कर पाओ तो मिलते नेक्स ब्लॉक पे और तभी के लिए अब आप सबी को गुद नाइट और मुझे भी पिस होना है और नेक्स ब्लॉक के लिए बेदी करना और दूसरे चीज़ों को रेइडी करना है तो मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में ठाटा